दुनिया हमारा अड़्डा है, ट्रावल तो भाई बनता है, कम्यूनिकेट करना हमारा फंडा है So let's go to Sentosa Hey guys, see this, this is Mount Faber, Cable Car Station and now हम लोग यहाँ पे Cable Car में है Look at the city, oh my god This is super, see you guys, this is Mount Faber Cable Car, so you can book it online when you go to Sentosa जाओगे, जब आप Sentosa जाओगे, आप बहुत सारे वेज हैं, उन में से यह एक अनोखा वे है And that is Mount Faber Cable Car Station So you can see how many cable cars are going here And this is something outstanding view Wow, यह डिरेक्ट हमारा Sentosa में land करेगा Okay, so guys, आप इसको छोड़के बस में भी जा सकते हो, आप Expressway से भी जा सकते हो लेकिन हमने यहाँ पे Cable Car को चुना, because this is something incredible You can see outside, it is incredible This is a very nice cable car that you can see I also have two children here Hi Aashu, Hi Shravya Yes, are you enjoying? Yes Oh my God, they are enjoying So, they are also enjoying And I will show you that my family, the rest of the family, is where? Yes Oh my God, they are so far, they are very far behind us Look at that Very far behind us Now, you will think that we are not together We are not together, because as per this mount favor, you know So, Cable Car Regulation, is a Cable Car Maximum 5 Gen जा सकते हैं So, हम लोग 6 Gen है, इसलिए हमें अलग अलग जाना पड़ रहा हैं But guys, you should definitely try this This is incredible view of Singapore आप देख सकते हो, वहाँ पे Singapore का एक अलग ही नजारा बाहर This is a wonderful view guys Sentosa Cable Car का, एक तम टॉप व्यूँ मैं आपको दिखा रहा हूँ यह टॉप व्यूँ आपको किसी भी किनाले से नहीं मिलेगा यह मैं आपको दूसरे साइट से दिखा रहा हूँ, आप देख सकते हो Cable Car सो अब हम लोग जा रहे हैं, Sentosa अब देख सकते हो कि हम लोग कितने हाइट में हैं अभी केविल कार में हैं आप यह नजारे को अच्छे से देखो यह हम अल्रेटी दो बड़े बड़े बिल्डिंग के अंदर से जा रहे हैं मुझे कोई अडिया नहीं है क्या होने वाला है, मेरे ख्याल से हम लोग अंदर से पास हो जाएंगे यह मेरे ख्यान फिकशल मेरे इस फिक अइस प्छे से थिर नहीं है क्या बहुत बोलना जाहता हूं यह जो Station है यह है Harbour Front Harbour Front Section सो यहा पर हम लोग नहीं उतर रहे है हम लोग और आप इस एलेग को तो साव तो आप निमाग में रखना कि अगर आप सेंटोसा जा रहे हो तो आप नहीं यहां पे उत्रोगे, आप सिधा जाओगे सेंटोसा के लिए यह जो है, यह स्केशन का नाम है हार्बर फ्रॉंट आर्बर फ्रॉंट यह है नजारा और मैं दूर से जो देख रहा हूं, हम लोग बढ़ रहे हैं सेंटोसा के करीब दिस इस अमेजिंग विव, यह विव तोटली अलग है जब अम लोग मांट फेवर से हार्बर फ्रॉंट में जा रहे थे तो वो एक थोड़ा सिटी विव था, अभी अम लोग हार्बर फ्रॉंट से अभी सेंटोसा जा रहे हैं तोटल वीव इस अबसलुटली दूफरें दिन नॉमल यह जा इस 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 अपरी जाए है लोल शुटली वीव थेवर सिंगपोर इस विए वोन्डरफू कुछ इंफरमेशन है आपको दिखाना जाओंगे यहां आप यहां पर पॉस करके इसको देख सकते है यहां पर अल्रेडी लिखा हुआ है नेक्स्टोप सेंटोसा स्टेशन तो शायद यह मैंने पहले नेक्स्टोप इसको तो यह पुरा क्लियर है कि यहां पर कितने डिफ्रेंट स्रेशन हैं अजिए अग्स्टोप अपने जारा देख सकते हों एक चीज़ आपको बोली है कि यह जो सफर हम लोग कर रहे थे हम लोग ने होटल फुरामा से एक कैब लिया और उस कैब से हमने डिरेक्ली माउंड फेवर केबल लाइन जहां से स्टार्ट होती है बस एक दब डिरेक्ली हम वहां का डेस्टिनेशन दिये अपने कार के अप में और डिरेक्ली कार से हमने होटल से माउंड फेवर तक का सफर तैगिया फिर वहां से हमने ये रोपवे लिया और फिर ये रोप से आप देखी सकते हो क्या नजारा है आपके आँकों के सामने मज़ेदार इसलिए शायद बहुत लोग बोलते हैं कि या थोड़ा कॉसली है बट फिर भी मैं बोलूगा कि एक पर आना चाहिए एक बाद जरूर है ये नजारा देखना चाहिए वो आप दूर में एक और रोपवे देख रहे हो एकदम थोड़े से राइट हं साइड में वो जो रोपवे है वो है आप बोल सकते हो इस रोपवे का एक sister concern मैं इसलिए बोल रहा हूं क्यूंकि वहाँ पे इंटर्णली जो transfers होते हैं Centosa के एक तरफ से दूसरे तरफ जाने के लिए तो वहाँ पे भी रोपवे हैं और आप उस रोप को भी वेल कर सकते हो तो आप जब मैं ये रोपवे का बुकिंग कर रहा था तब मुझे ये option दिखा भी था कि आप अंदर का internal transfers करोगे कि बाहर का तो नहीं हमने सिर्फ 2NFRO एकदब माउंड फेवर से सेंटोसा से माउंड फेवर का हमने 2NFRO का टिकेट लिया था अगर आप मुझे cost पूछोगे तो it was approximately 33 या 35 डॉलर्स हमें जाने और आने का पड़ा पड़ सच बोलने में हमने बहुत बहुत इंचॉय किया ये व्यू तो सबको देखना बनता है it was superb सो आप देख सकते हो सेंटोसा स्टेशन हमारे सामने हैं और हम सेंटोसा में जस्ट एंटर करने वाले हैं सो दोस्तो वेलकम टू सेंटोसा सो हम लोग सेंटोसा पहुँच चुके हैं माउंट फेवर से होते वे हार्बर फ्रंट हार्बर फ्रंट से होते वे सेंटोसा स्टेशन तो जैसे ही हम यहां पे पहुचे बहुत मज़ा आ गया लगा कि यार एक अलगी वर्ल्ड में आ गये लेकिन ये क्या बात होगी इतना खाली क्यों है इस का अंसर मैं आपको थोड़ी देर में देता हूँ बस हम वहां से बस पकड़े और निकल चले अब आप बोलोगे आप लोग कहां के लिए निकले तो मैं बताओ वहां से हमने बस पकड़ा और सेंटोसा का एक पार्ट को पकड़ा जो है रिसॉर्ट वर्ल्ड स्टेशन सो दोस्तों यहां पर बहुत सारे अलग अलग पार्ट सेंटोसा के सो मैं आपको यह बोलूगा कि जब आप आते हो तो आपको एक पार्ट को पकड़ना पड़ेगा तो हमने रिसॉर्ट वर्ल्ड स्टेशन को अपना डेस्टिनेशन बनाया आज के लिए और चल पड़े हैं रिसॉर्ट वर्ल स्टेशन के तरफ अब आप सोचोगी जैसे हम लोग आते हैं डिरेक्टली हम बस पकड़ते हैं मतलब यह हो क्या रहा है बताओंगा बताओंगा सो हमारा बस अभी पार्किंग में पहुँचा और पार्किंग से हम अंदर घुसे अंदर घुसे मतलब रिस स्टूडियो सी अक्यूरियम और हम लोग काफी काफी एकसाइट थे उस समय बस सब लोग चाड़ रहे थे उपर तो अभी आप बोलोगे कि हम इतना क्यू कर रहे हैं इतना एक बार केबल कार एक बार बस तो सबसे पहली बात है जब हम वहाँ पे केबल कार से पहुँचें उस समय हमें ये पता चला कि आज सेंटोसा के मेजर अट्राक्शन्स क्लोजड हैं जी हाँ दोस्तों मंडे टूस्डे और वेंज्डे यूनिवर्सल स्टूडियोज और मेजर अट्राक्शन्स आर क्लोजड बढ़ हाँ ये बाद में चेंज हो सकता है बट ये जैसी हमने सु ओ नो क्योंकि हमारे दिमाग में हमेशा था कि सी अक्यूरियम और यूनिवर्सल स्टूडियो हमें देखना है तो हमारा दिल तूट गया उस दिन बट ये बात हमें पहले पता नहीं थी कि सी अक्यूरियम और यूनिवर्सल स्टूडियो को आप एक दिन में कवर नहीं कर सक तो हमने सोचा, जो हो गया हो गया भई, आज हम लोग सेंटोसा गुमेंगे और सी अक्योरियम का मज़ा लेंगे, तो चलते हैं दोस्तों, सी अक्योरियम के तरफ, बट साथ ही साथ मैं आपको दिखाऊंगा, ये सेंटोसा, मज़दार, लाजवाब, एक दमाग को मस करने के ल सो वी आल कैन सी, सी अक्योरियम और यूनिवर्सल, मैं बता रहा हूं जो मैं आपको वीडियो कर रहा हूं ना, एक दम स्टेप बाई स्टेप कर रहा हूं ताकि आपको कहीं बे भी कोई भी गड़बड ना हो, सो होफ़ोली आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा, आप देखरों आप एक हलका से ग्लोब जैसा दिख रहा है, वो है यूनिवर्सल आइलंड, कहा है वो ग्लोब, एच्छा यहां से थोड़ा चुप गया है, फोड़ा साब को दीखेगा, शायद अब चिस देखो यह है यूनिवर्सल आइलंड का वो ग्लोब, इस पर हम लोग यहां पर कैंडी मिलती होंगी, यहां पर बड़े-बड़े लोग भी एंजॉय करते हैं, यहां मम्मी को, she is also enjoying, my father is also coming, so लग रहा है कि आज पूरी हमारी फैमली आई है यहां पर, यह है मजा यहां आने का, और वो भी वीग डेज में, वीग डेज में आईएगा, तो बहुत कम भीड है, बट प्लीज, ऐसा गलती हमने किया, Tuesday, Monday और Wednesday को छोड़के, यह किसी भी वीडियो में हमें नहीं पता चला, बट मैं बता रहा हूं कि, Monday, Tuesday और Wednesday छोड़के, आप कभी भी आ सकते हैं, लेकिन मैं फिर भी बताओं कि, यहीं है, यूनिवर्सल आइलन, आप देख सकते हो, बट एक चीज में बताओं आपको, आज यूनिवर्सल आइल, यूनो, स्टूडियो बंद है यहां पे, हमारे लिए काफी बैड लग है, बट होफुली, शायद, इसके बारे में हम लोग कुछ करें, मैं आपको बताओंगा कि, क्या कर सकते हैं, कुछ प्लानिंग है, क्योंकि हर बार तो सिंगापूर नहीं आना होता है, तो कोशिश करेंगे कि कुछ करें, बट वो बात की बात है, पिलाल, तो यहीं एंजॉय करना है, आज, जो भी खुला है, उसके, उसको दिमाग में रख तो याद रखेगा, यह मैंने कभी किसी को बोलते वे नहीं सुना कि, Tuesday यहाँ पे close है, maybe due to COVID, you know, there are many restrictions are there, so this is called Universal Island, प्लान है, जाने से पहले यहाँ पे एक बार आने का, but let's see, जिस दिन आने का सोच रहा हूं, उसी दिन शाम का हमारा flight है, but hopefully we can make it, let's see, तो अभी आप लोग देख सकते हो, Sea Accurium हमारे बिलकुल सामने, और इसके अंदर क्या होने वाला है, यह तो मुझे भी नहीं पता, लेकिन मुझे इतना जरूर पता ही, कि इसके अंदर कुछ ऐसी चीज़ है, जो, शायद मैंने अपनी आखों में, आखों से कभी नहीं होगा, लेकिन सम्टिंग विल बी नियू हियर फर मी, शायद आपके लिए भी, सलते हैं थोड़ा, देखते हैं फिर, आप देखें बगल का नजारा, इसके अधियों देखें यलो एक्सप्रेस वे आप देख सकते हो, सब्सक्राइब करते हैं, आप देख सकते हो, बहुत कम भीड़ है, अच्छा है, कम भीड़ हो, अच्छे से इंजोई भी कर पाएंगे, चलो अनितर करते हैं, फिर आपको दिखाएंगे आगे क्या होता है, एक ठंडी हवा फील हो रहा है, क्या नसारा है, अगर आप एक गंटा भी इसके सामने बैठ जाओगे, आपको काफी सुकूर महसूस होगा, काफी सुकूर महसूस होगा, मुझे लग रहा है कि काश मैं यह बैठ जाओ एक गंटे के लिए, यह नसारा स्ट्रेस बस्टर है, हर किसी के लिए,